हेलो दोस्तों, welcome back to new video. उम्मीद करते हैं आप सभी बहुत ही अच्छे होंगे। दोस्तों आज के इस वीडियो में बात करने वाले हैं brand new S P one twenty five के detail down payment and finance के बारे में। जी दोस्तों, एस पी वन ट्वेंटी फाइव का आपको detail down payment and finance के बारे में बताने वाला हूँ। आई होप ये वीडियो आप लोगों के लिए इंटरेस्टिंग प्लस इंपॉर्टेंट होने वाली है। अगर आप इस बाइक के फाइनेंस के बारे में जानना चाहते हैं दोस्तों, इस वीडियो को आप पूरा देखिएगा, डिटेल में आपको बताऊंगा। चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले हम ये बात कर लेंगे कि बाइक फाइनेंस करने के लिए हमें कौन-कौन सी डॉक्यूमेंट्स की नीड पड़ती है। दोस्तों बाइक फाइनेंस कराने के लिए सबसे पहले आपको आधार कार्ड की ज़रूरत पड़ेगी। आधार कार्ड के बाद दोस्तों आपको पैन कार्ड की ज़रूरत पड़ती है। पैन कार्ड के बाद दोस्तों आपको बैंक पासबुक की फोटोकॉपी लगेगी जिसमें आपकी सैलरी आती है। ध्यान रखिए फोटोकॉपी वही लगेगी जिसमें आपकी सैलरी आती है। उसके बाद दोस्तों मान लीजिए अगर आप जॉब नहीं करते, कई लोग बोलेंगे भाई मैं जॉब नहीं करता तो मैं क्या दिखाऊं। भाई अगर आप बिजनेस करते होंगे तो इनकम टैक्स रिटर्न फाइल करते हैं, आईटीआर वो दिखा सकते हैं। और अगर आप वो भी नहीं करते तो कोई दिक्कत नहीं है, आप जो है आप जो है आ, वो कर सकते हैं। क्या कर सकते हैं आप जो है अपना मतलब आपको गाइड मिल जाएगी, पर वो एन आई पी स्कीम में मिलेगी जिसमें आपको जो रेट ऑफ इंटरेस्ट है वो आपको ज़्यादा देखने को मिल सकता है। ठीक, चलिए आगे बढ़ते बात करते हैं फाइनेंस के बारे में। सो दोस्तों आपको बता दूं S P one twenty five on road price आ रही लगभग one lakh two thousand rupees, एक लाख दो हज़ार रुपये के आसपास की जो है हमें ये बाइक ऑन रोड प्राइस देखने को मिल रही है। ध्यान रखिए हर एक स्टेट सिटी में प्राइस में थोड़ा डिफरेंस होता है, आप क्या हो सकता है थोड़ा सा अलग प्राइस हो। ठीक दोस्तों आज के इस वीडियो में हमने जो डीपी लिया है, यानी कि Down Payment अमाउंट जो हमें पहले देना वो लिया हमने सत्ताईस हज़ार रुपये। ठीक, सत्ताईस हज़ार रुपये हमारा Down Payment अमाउंट है। अब आपका बचा अमाउंट कितना है दोस्तों, आपका बचा हुआ अमाउंट है लगभग पचहत्तर हज़ार रुपये। अब दोस्तों पचहत्तर हज़ार रुपये में आपको जोड़ना पड़ेगा लगभग प्रोसेसिंग फीस, पाँच हज़ार के आसपास का प्रोसेसिंग फीस जोड़ना पड़ेगा। तो यहाँ पे दोस्तों आपको पाँच हज़ार प्रोसेसिंग फीस हो गया। अब आपका टोटल अमाउंट कितना हो गया दोस्तों, अस्सी हज़ार रुपये। अब दोस्तों आप लोग को निकालना पड़ेगा इंटरेस्ट यानी कि ब्याज। जब भी हम दोस्तों बाइक कोई भी बाइक खरीद रहे हैं तो भाई बिना ब्याज के आप कोई भी चीज़ को फाइनेंस नहीं करा सकते, आपको रेट ऑफ इंटरेस्ट मतलब ब्याज देना पड़ता है। बिना ब्याज के भाई कोई भी फाइनेंसर कंपनी है उसको भाई क्या फ़ायदा होगा, उसको कोई फ़ायदा नहीं होगा। ठीक, तो फाइनेंस के तो फिर हमने रेट ऑफ इंटरेस्ट लिया है दोस्तों दस परसेंट, और ज़्यादातर जो रेट ऑफ इंटरेस्ट होता है वो दस परसेंट ही होता है। तो दस परसेंट के हिसाब से दोस्तों आपका जो है आपका एक साल का इंटरेस्ट आएगा लगभग आठ हज़ार रुपये। ठीक, अब मान लीजिए दोस्तों आप बाइक को एक साल के लिए फाइनेंस करा रहे हैं तो अस्सी हज़ार आपका टोटल अमाउंट है, उसमें आप आठ हज़ार प्लस करेंगे, आपका टोटल अमाउंट आएगा एटी एट थाउजेंड यानी कि अट्ठासी हज़ार रुपये। अट्ठासी हज़ार को दोस्तों आप ट्वेल्व यानी कि बारह से डिवाइड करेंगे क्योंकि एक साल में बारह महीने होते हैं। आपकी मंथली ई एम आई की दोस्तों लगभग सात हज़ार तीन सौ तैंतीस रुपये के आसपास की। मान लीजिए दोस्तों बाइक को तीन साल के लिए फाइनेंस कर रहे हैं, तीन साल के लिए आपको सबसे पहले तीन साल का इंटरेस्ट निकालना पड़ेगा। सॉरी दो साल के लिए फाइनेंस कर रहे हैं तो दो साल का इंटरेस्ट निकालना पड़ेगा, इसके बाद तीन साल का बताऊंगा। आठ हज़ार आपके एक साल का इंटरेस्ट है, आठ हज़ार इंटू टू करेंगे तो लगभग सिक्सटीन थाउजेंड, सोलह हज़ार रुपये आपके दो साल का इंटरेस्ट आएगा। आप अस्सी हज़ार में सोलह हज़ार को प्लस कर दीजिए, आपका टोटल अमाउंट आएगा नाइन्टी सिक्स थाउजेंड यानी कि छियानवे हज़ार रुपये। छियानवे हज़ार को आप ट्वेंटी फोर यानी कि चौबीस से डिवाइड करें क्योंकि दो साल में चौबीस महीने होते हैं, आपकी मंथली आएगी लगभग चार हज़ार रुपये के आसपास की।
दोस्तों अगर आप मान लीजिए तीन साल के लिए फाइनेंस करना चाहते हैं, आठ हज़ार आपके एक साल का इंटरेस्ट है, आठ हज़ार इंटू थ्री करेंगे तो ट्वेंटी फोर थाउजेंड, चौबीस हज़ार रुपये आपके तीन साल का इंटरेस्ट आएगा। अस्सी हज़ार में चौबीस हज़ार को प्लस कर देंगे, टोटल अमाउंट आ जाएगा दोस्तों, लगभग आपका टोटल अमाउंट आएगा एक लाख चार हज़ार रुपये। एक लाख चार हज़ार को आप थर्टी सिक्स यानी कि छत्तीस से डिवाइड करेंगे, क्योंकि तीन साल में छत्तीस महीने होते हैं, आपकी मंथली ईएमआई लगभग दो हज़ार आठ सौ अट्ठासी रुपये के आसपास की, जो कि आपको पे करनी पड़ेगी। कब तक? तीन सालों तक। तो ये तो दोस्तों brand new S P one twenty five का detail finance video. I hope दोस्तों आपको वीडियो अच्छी लगी। वीडियो अच्छी लगी तो एक लाइक करना, चैनल पे पहली बार है तो सब्सक्राइब कर लेना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। लव यू ऑल, जय हिंद, वंदे मातरम।